हे गाइस, तो स्वागत है आपका Captain B2 के चैनल में, जहां आज हम हॉकाई के हर एक एरो और ब्लैक विडो के हर एक गैजेट्स को एक्सप्लेन करने के बाद बात करने वाले हैं Bucky के साइबरनेटिक आर्म के बारे में, क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्टेड था। प्लस ऐसा फैक्ट जो आपको गारंटीड शायद ना मालूम हो। प्लस जब से मैंने आप लोगों को फाल्कन के गैजेट्स को एक्सप्लेन किया है, जिसके बदौलत फाल्कन इतना कैपेबल था कि वो एक चितौरी लेवियाथन तक को मार गिराए, तब से कई लोग कह रहे थे कि Bucky के भी कारनामों का हिसाब लगाया जाए, तो हम भी लग गए इसमें। और बहुत ही जांच पड़ताल करने के बाद मुझे ये तक पता चल गया कि सिविल वॉर के इस सीन में Bucky सोवियत 1975 पायलट ग्लव पहना हुआ था और जो वेस्ट उसने पहना था वो मिलिट्री N20 field jacket था, बट ये नहीं पता चला कि इस आर्म के फीचर क्या-क्या हैं। तो अब आप सोच रहे होंगे ये वीडियो किस लिए, तो मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में मैं आपको पॉसिबल features बताऊंगा जो कि Bucky के Vibranium arm के हो सकते हैं। एंड बिलीव मी, मैं यहाँ पर अपने what if series की तरह बिल्कुल ही हाई लेवल पर नहीं सोचूंगा। तो जैसा कि हम जानते हैं कि Bucky का आर्म वाइब्रेनियम से बना है और इसे शूरी ने बनाया है, तो ऑब्वियसली ये काफ़ी एडवांस होगा। सिविल वॉर मूवी के अंदर हमें दिखाया जाता है कि ब्लैक विडो ने अपने विडो बाइट्स को यूज़ किया था ब्लैक पैंथर के ऊपर, जिसके मदद से वो कुछ हद तक उसे रोकने में कामयाब हुई थी। साथ ही विंटर सोल्जर मूवी के अंदर भी हमने देखा था कि ब्लैक विडो ने टेजर डिस्क का इस्तेमाल करके कुछ सेकेंड के लिए विंटर सोल्जर के हाथ में मैलफंक्शन करवा दिया था। और तो और टोनी के यूनिबीम ने तो Bucky के इस हाथ को उससे अलग ही कर दिया था। तो शूरी को इन सब चीज़ों के बारे में Bucky ने बताया ही होगा और उसने इन सब को माइंड में रखते हुए इस आर्म को बनाया होगा ताकि वो इन सब को झेल सके। तो ये काफ़ी ड्यूरेबल तो होगा ही। इसके अलावा इसके ऊपर ईएमपी या फिर टेजर डिस्क जैसे वेपन्स जो कि किसी मैकेनिकल आर्म या फिर मैकेनिकल चीज़ों को मैलफंक्शन करने पे मजबूर कर देते हैं, उनका इफेक्ट भी इसके ऊपर नहीं होगा, वरना ये आर्म बिल्कुल भी यूजलेस हो जाएगा। और शूरी जो कि वाकांडा के साइंस डिपार्टमेंट की हेड है और वेपन डिपार्टमेंट की भी हेड है, उनसे इस तरह की कमी की उम्मीद तो हम नहीं ही कर सकते हैं। सिविल वार में हम देखते हैं कि वो अपने साइबरनेटिक आर्म से बुलेट्स को ब्लॉक कर रहा था, तो मेरे ख्याल से इसमें एक शील्ड सिस्टम होना चाहिए। वैसे भी कैप्टन का शील्ड तो फाल्कन को दे दिया गया है, तो इसके पास एज अ कंपनसेशन कुछ तो होना चाहिए डिफेंस के लिए। अब कॉमिक्स की बात करें तो Bucky का आर्म ईएमपी तक छोड़ सकता था, जिससे आयरन मैन का सिस्टम कुछ देरी के लिए डाउन हो जाता, और ये हमें मूवीज में देखने को नहीं मिला है, तो ये कह नहीं सकते कि आगे शायद हमें ना दिखाया जाए। अब Vibranium arm है तो इसके पंचेस का इम्पैक्ट पहले के मुकाबले कई गुना ज्यादा होगा, बट जिस तरह पैंथर ने यहाँ जमीन पर अटैक मार के आसपास एक शॉकवेव छोड़ा था, उसी तरह का अगर Bucky भी कर पाए तो मज़ा ही आ जाएगा। या फिर ग्लॉ के जैसे सोनिक अटैक और एटलीस्ट जिस तरह टोनी ने अपने गॉन्टलेट से स्टन अटैक किया था वैसा ही कुछ वो अपने आर्म से करने की कैपेबिलिटी रखे तो बहुत ही अच्छा लगेगा। प्लस क्या आपको मालूम है कि Bucky को जो सुपर सोल्जर सीरम का वर्जन दिया गया था उसमें वीटा रेस की जगह टेसेरैक्ट से निकलते गामा रेडिएशन को दिया गया था। मैंने कई लोगों को देखा है जो ये पूछते हैं कि डॉक्टर बैनर तो सुपर सोल्जर सीरम का रिप्लिकेट के प्रोग्राम में काम कर रहे थे, तो इसमें गामा रेडिएशन कहाँ से आ गया? तो गाइज ये बात आपको पता है कि अर्स्काइन ने वीटा रेस को यूज किया था और ये बात हॉवर्ड स्टार्क को भी पता था, जिसके वजह से वो इसे फिर से बनाने में कामयाब भी होता है, लेकिन उसे बीच रास्ते में विंटर सोल्जर ले जाता है और साथ ही उन्हें वहां पे मार देता है, जिसके बाद ये राज वहीं पे दफन हो जाता है। बट इन लोगों को कहाँ मालूम था ये बात, और इसीलिए वो अलग-अलग रेस को ट्राई कर रहे थे, जिसमें से ब्रूस बैनर जिस सेक्शन में था वो था गामा रेडिएशन वाला और वो उस हादसे का शिकार होते हैं। वेल, मुझे मालूम है कि Bucky का आर्म को लेकर मैं ज़्यादा इन्फॉर्मेशन तो नहीं दे पाया, लेकिन उससे जुड़ा ये जो फैक्ट मैंने बताया है शायद वो बहुत सारे लोगों को ना मालूम हो। तो आई होप इस वीडियो से आपको कुछ ना कुछ नया जानने को मिला हो, और अगर ऐसा है तो please let me know in the comment section. Plus आप कोई और टॉपिक सजेस्ट करना चाहते हैं तो वो भी आप मुझे कमेंट सेक्शन के जरिए बता सकते हैं। बाकी अगर आप चैनल पर नए हैं तो अपने फेवरेट कैरेक्टर से जुड़े कुछ एक्सप्लेन वीडियोस देख ले, जो कि आई होप आपको अच्छे लगेंगे। और वीडियोस अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और अगर बुरा लगे तो और भी वीडियोस ट्राई कर लीजिएगा, शायद वो अच्छे लग जाएं। बाकी अगर आपको कंटेंट अच्छा लगेगा तो आप खुद से ही सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर रखा है प्लीज़ चेक कि आपने बेल आइकन दबाया है या नहीं। अगर आपने दबा दिया है तो वेल एंड गुड, और अगर आपने नहीं दबाया है तो प्लीज़ उसे दबा दे ताकि जब भी मैं कोई वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन आपको जाए। बाकी आप हमारे चैनल का मोटो तो जानते ही हैं, जो कि है लोगों की मदद करना, अपना ख्याल रखना एंड कीप मूविंग फॉरवर्ड का रट लगाकर आगे बढ़ते रहना। Thank you for watching this video, stay tuned.